मैंने साठ पैंसठ केस लड़े हैं जिसमें कोई केस आज तक हारा ही नहीं। मैं बोला ठीक है, मैंने राष्ट्रपति चुनाव लड़ा है तो मेरा व्यक्तिगत ही मैटर है ये। वो एक बार बस मैं जो धारा पढ़ लेता हूँ उसका मैं वो आ जाता है मेरे को, और मैं उसी से खुद ही अपनी इन पर्सन लड़ाई लड़ता हूँ। मेरे मुकदमे ही ऐसे होते हैं कि जज अपने बचाने के लिए मेरे खिलाफ ना तो बोलता है ना खिलाफ कार्रवाई करता है। मैंने पूरे भारत की लॉटरी बंद करवाई है, supreme court में केस लड़ के। पार्लियामेंट कानून बनाए या ना बनाए, पार्लियामेंट कोई बड़ी थोड़ी है संविधान से।
नमस्कार, मैं हूं कोमल राव और आप देख रहे हैं NJP india. आज हमारे साथ है सत्यवीर सिंह जी, जो अक्सर अपने मुकदमे लड़ते हैं, जनहित के मुकदमे लड़ते हैं, supreme court जाते हैं, हाई court जाते हैं, एमएलए खिलाफ, एमपी के खिलाफ, और अभी फ़िलहाल इन्होंने हाल ही में कुछ जजों के खिलाफ भी शिकायतें की हैं। तो सर, सबसे पहले स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो सतबीर जी, मेरा आपसे पहला सवाल है कि आखिर कितने सालों से आप जनहित के मुकदमे लड़ते आ रहे हैं और अब तक कितने ऐसे मुकदमे रहे हैं जिनमें आपको अ, मतलब जीत मिली हो?
मैंने जब से होश संभाला है मैं तब से ही मुकदमे लड़ रहा हूँ। तब पहले सरपंच के खिलाफ कार्रवाइयाँ करता था, उसके बाद मैंने फिर सरकार जो एजेंसी है, एमएलए एमपी है, इनके खिलाफ कार्रवाई की। जो भी मैंने भ्रष्टाचार देखा उसी के खिलाफ मैंने आवाज़ उठाई और मैं आज तक कोई केस हारा भी नहीं हूँ। मैंने साठ पैंसठ केस लड़े हैं जिसमें कोई केस आज तक हारा ही नहीं।
हर हर मुकदमे का फैसला आपके हित में आया है?
हर मुकदमे का फैसला मेरे हक में ही आया।
और जनता के ऐसे कौन-कौन से मुकदमे थे जो आप ले, लेकर supreme court पहुंचे हो या हाई court पहुंचे हो?
एक एक तो ये था जाट आरक्षण का मुद्दा था, चौंतीस हज़ार करोड़ का नुकसान हुआ जनता का जाट आरक्षण में। उसका मैंने रेवाड़ी सिविल court में केस डाला और उसका नोटिस हुआ भाई चौंतीस हज़ार करोड़ रुपए इनसे वसूल किए जाएं। लास्ट में ये फैसला हुआ कि भाई चौंतीस हज़ार करोड़ की court फीस भरो। जज साहब ने ये ऑर्डर किया। मैं बोला मैं क्यों भरूँगा चौंतीस हज़ार की, ये तो सरकार का फ़ायदा होगा, जनता का नुकसान हुआ है। तो इस बात पे केस डिसमिस हो गया।
किस आधार पर आप कह रहे हैं किसी भी व्यक्ति को सज़ा होते ही उस मतदाता की वोट कट जानी चाहिए?
ये संविधान का आर्टिकल 326 है, इसमें मैंने बहुत केस डाले हैं, supreme court तक केस लड़ा है मैंने। और मैंने ये कहा है भाई जो जिसकी जेल हो गई उसकी वोट कटनी चाहिए। तो मेरे से बार बार यही कहते रहे भाई जिसकी जेल हुई है आप उसकी सूची ला कर दो हमें। मैं बोला ये तो सरकार का काम है भाई कानून बनाना और सूची देना। लेकिन लास्ट में अब ये फैसला हुआ कि राहुल गांधी की जो सदस्यता ख़त्म हुई वो सूरत court के जज ने लिख कर दिया है। तो अब ये बात निश्चित हो गई कि भाई जो जज हैं वो ही चुनाव आयोग को लिख के दें कि भाई हमने इस व्यक्ति की दो साल की सज़ा या ज़्यादा कर दी तो इसकी वोट काटी जाए, वो चुनाव आयोग को लिख के दें और चुनाव आयोग राष्ट्रपति को लिखेगा और उसकी वोट कट जाएगी। इसलिए राजनीतिक संरक्षण उसका नहीं रहेगा, अपराध और भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा।
तो आप पूरा मैकेनिज्म बनाना चाहते हैं?
हाँ जी।
पूरा।
ओके। supreme court में जब आप केस लेके पहुंचते हैं, अपना मुकदमा लेके पहुंचते हैं, तो उसका ग्राउंड क्या होता है, आधार क्या होता है?
उसका आधार यही होता है कि भाई जनता का नुकसान ना हो, मेरा व्यक्तिगत कोई मैटर नहीं रहता। लेकिन ये जो राष्ट्रपति चुनाव है ये हाई court में मेरा व्यक्तिगत मैटर बना दिया गया, उस पर ऑब्जेक्शन लगा लगा के बोला ये जनता का मैटर नहीं है, ये तेरा व्यक्तिगत मैटर है, तभी सुना जाएगा। मैं बोला ठीक है, मैंने राष्ट्रपति चुनाव लड़ा है तो मेरा व्यक्तिगत ही मैटर है ये, और अपराधियों की वोट कटनी चाहिए, मेरा व्यक्तिगत नुकसान है, क्योंकि अपराधियों को मैं पसंद नहीं करता और अपराधियों की वोटों से ही राष्ट्रपति चुना जाता है, तो मेरा यही उसमें व्यक्तिगत मैटर रहा।
ठीक है, तो आपने राष्ट्रपति चुनाव लड़ने की सोची थी, लेकिन आपका नामांकन उसके लिए रिजेक्ट कर दिया गया था, तो किस आधार पर आपका नामांकन रिजेक्ट किया गया?
हाँ जी, हाँ जी। वो इस आधार पे क्या है कि भाई राष्ट्रपति चुनाव का इन्होंने एक नियम बना रखा है कि साठ एमएलए या एमपी का समर्थन होगा तो उसको वो मिलेगा चुनाव चिन्ह। अब मैं कि अपराधी ये जितने भी हैं, किसी के खिलाफ पाँच साल, दस साल, बीस साल से केस चले हुए हैं, किसी के खिलाफ बीस केस हैं, किसी के खिलाफ तीस हैं, पचास हैं, तो, तो इसलिए मैं इसका समर्थन नहीं करता और मैं, मैं इनके पास वोट मांगने के लिए गया भी नहीं और मैंने नामांकन भर दिया।
तो आपको पता था आपको एमपी एमएलए का साथ नहीं मिलेगा, मुश्किल है, लेकिन फिर भी आपने राष्ट्रपति के लिए नामांकन भरा।
हाँ जी।
तो ऐसा लोगों के मन में आया या फिर लोग ऐसा सोचते हैं आपके बारे में कि ये सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए आपने ये किया, तो इस बात में कितनी सच्चाई है?
हाँ, तो मैं तो लोकप्रियता पाने के लिए कुछ करता ही नहीं। मैं तो ये देखता हूँ कि भाई जनता से, अपने भारत से भ्रष्टाचार और अपराध खत्म हो, ताकि जनता आज़ाद रहे और ये अपराधी और भ्रष्टाचारी शासन ना कर पाए जनता पे।
सुना है आप अपने मुकदमे खुद लड़ते हैं, पैरवी भी खुद करते हैं, दलीलें भी खुद देते हैं, और आपने अभी बताया आप सातवीं पास हैं, एलएलबी भी आपने शायद नहीं की है, तो कैसे कर लेते हैं आप?
हाँ, मैं सातवीं पास, ये मैंने अंदरूनी ज्ञान है मेरे को ये, और मैंने किताबें भी पढ़ रखी हैं, सारी ला की किताबें ला रखी हैं, बीस पच्चीस किताबें हैं, मैं उनको पढ़ता हूँ हिंदी में, इंग्लिश तो मेरे को आती नहीं है। वो एक बार बस मैं जो धारा पढ़ लेता हूँ उसका मैं न, वो आ जाता है मेरे को, और मैं उसी से खुद ही अपनी इन पर्सन लड़ाई लड़ता हूँ।
किसी भी केस के दौरान कोई ऐसा घटनाक्रम रहा हो जब आपको supreme court, हाई court या किसी भी court के जज से फटकार मिली हो कि कैसे मुकदमे आप लेके आ जाते हैं?
नहीं, जजों ने मेरे को कभी फटकार नहीं लगाई, कभी कुछ कहा नहीं, कभी कोई कोस्ट नहीं लगाई। उनके पास कोई जवाब ही नहीं होता। मेरे मुकदमे ही ऐसे होते हैं कि जज अपने बचाने के लिए मेरे खिलाफ ना तो बोलता है ना खिलाफ कार्रवाई करता है। एक आया था केस पटियाला हाउस court में मैंने डाल रखा था, इसने डरा करके साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का इनाम बांट दिया। तो मैंने जब पढ़ा, मैं बोला डरा तो कर ही नहीं सकता, डरा पे मैंने रोक लगवा रखी है। तो इस केस को मैंने पटियाला हाउस court में डाल दिया और इसमें नीति आयोग वगैरह बहुत पार्टी बनाई छः सात, तो उनके पास जब जज ने सुना तो जज हक्का बक्का रह गया। मैं बोला मैं तो ये ड्रा जिसने किया है उसके खिलाफ केस कर रहा हूँ और साढ़े तीन सौ करोड़ उनसे वसूल किए जाएं। तो जी वो कोई मेरे खिलाफ कुछ भी नहीं बोल सके, कोई कार्रवाई भी नहीं कर सके। लास्ट में जब ये आया कोरोना, तो उसमें मेरे को एक जज साहब ने कहा भाई हम आपको वकील देते हैं और आप वकील ले लो। मैं बोला मैं तो खुद ही समक्ष हूँ। बोला नहीं आप वकील ले लो। और वो वकील तारीख पे गया नहीं, और तारीख पे नहीं गया तो मेरे ऊपर पच्चीस हज़ार कोस्ट लगा दी जज ने, उनको मौका मिल गया। पच्चीस हज़ार कोस्ट लगाने के बाद में फिर मैंने उसकी अपील डाली। मैं बोला जी मेरे साठ केस पैंसठ केस मैंने लड़े हैं और मेरे ऊपर जज साहब ने नाजायज़ कोस्ट लगा दी वकील की वजह से, वकील नहीं गया और मेरे को भी मना कर दिया। तो उन्होंने मेरे, मैं बोला मैंने पूरे भारत की लॉटरी बंद करवाई है, supreme court में केस लड़ के मेरे पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, लेकिन अब भी केरल और महाराष्ट्र और पंजाब में लॉटरी चली हुई है, अगर मैं उनको बंद करवा दूं तो मेरा नाम नहीं आएगा। तो जज साहब ने ये ऑर्डर किया कि भाई पच्चीस हज़ार की कॉस्ट आपकी माफ़ करते हैं और साठ केस जो लड़े हैं उसमें एक केस भी हारा नहीं, और ये अपना व्यक्तिगत केस कोई नहीं है, सारा जनता के खिलाफ केस लड़ता है, जनता के हक में।
तो आपके सारे जो केस होते हैं, जितने मुकदमे आप लड़ते हैं, मेहनत करते हैं, सारी जनहित के लिए होती है।
हाँ सर,
तो जनता का कितना साथ है?
जनता का तो आम आदमी का मेरे साथ है। मीडिया वाले जैसे मेरी खबर निकालते हैं, मेरे से एक पैसा भी नहीं लेते, और जो भी सहयोग होता है मेरे से कोई भी, मतलब मैं भी बुढ़ापा पेंसिल भी नहीं लेता। मैं, मेरे को इतना पैसे की ज़रूरत ही नहीं पड़ती जो मैं बीस तीस हज़ार खर्च करूं। मैं हज़ार रुपये पाँच सौ रुपये कारपेंटर के काम में कमाता हूँ और मेरे कोई तकलीफ भी नहीं होती, परिवार का भी खर्चा चला लेता है और इधर भी मेरा कागज़ पत्र का खर्चा चल जाता है।
ऐसा कहा जाने लगा है कि आप अक्सर निरर्थक केस लेके जाते हैं, वकीलों और जजों पर ही शिकायत लेकर आज आप पहुंच गए।
तो ये निरर्थक नहीं है, ये संविधान के तहत है। भाई जजों की ड्यूटी बनती है, जजों का मूल कर्तव्य है कि जिस आदमी की सज़ा कर दी वो चुनाव आयोग को लिख के दे। संविधान में है ये आर्टिकल तीन सौ छब्बीस में कि भाई जिसकी जेल होगी उसकी वोट कटेगी, जब तक जेल नहीं हुई तब तक वो वोट देने का अधिकारी है। और जज लिख के नहीं देते, <clears throat> भाई इनको लिख के देना चाहिए कि हमने इस व्यक्ति की सज़ा कर दी और इसकी वोट काटी जाए। तो ये निरर्थक केस नहीं है, ये तो बिल्कुल एक जेन्युइन केस है, इनको वोट काटनी चाहिए।
तो ये चीज़ आपके संज्ञान में कब आई कि ऐसे आपको कदम उठाना चाहिए कि जो लोग दोषी करार हो जाते हैं उनको सज़ा हो जाती है तो उसके तुरंत बाद उनकी वोट काट देनी चाहिए?
मैं संविधान पढ़ा, संविधान में मेरे को ध्यान आया, आज से पंद्रह साल बीस साल पहले ये संविधान की मेरे याद है और इसके मैंने supreme तो court तक केस भी लड़े। अब वहाँ तक ये ऑर्डर हुआ भाई जब तक पार्लियामेंट कानून नहीं बनाता जब तक ये नहीं लागू होगा। लेकिन मैं कह रहा हूँ जब संविधान में ही है तो पार्लियामेंट कानून बनाए या ना बनाए, पार्लियामेंट कोई बड़ी थोड़ी है संविधान से, और उसको जज को पालन करके लिख देना चाहिए कि भाई इस व्यक्ति की हमने सज़ा कर दी, इसकी वोट काटी जाए।
उससे वोट कटने से अपराध और भ्रष्टाचार बिल्कुल ही नहीं रहेगा, क्योंकि उसको संरक्षण मिलेगा नहीं, संरक्षण नहीं मिलेगा तो वो क्या करेगा।
तो जैसा कि आप बता रहे हैं, ऐसा बना दिया गया होता पहले ही कानून, या उस कानून कानून तो है, अगर उसको फॉलो किया जाता तो आज अतीक के साथ जो हुआ, पहले ही अगर उसकी मतदाता वोट काट दी जाती तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
अब अगर वोट काट दी जाती तो ये यहाँ तक पहुँचता ही नहीं, ना इतने ये आदमी मार सकता था, ना इतनी संपत्ति जोड़ सकता था। इसको तो राजनीति संरक्षण मिलता गया। एक एक ये एमएलए है यहाँ यूपी में मंत्री है, उसकी तीस साल में सज़ा की court ने दो साल की, और उसको कागज़ दे दिया भाई ये लो आप अपना और इसका जवाब दो। वो उसका court के कागज़ को ही लेके भाग गया, भाग गया। अगले दिन उसने सरेंडर कर दिया, सरेंडर कर दिया कि भाई वकीलों ने सरेंडर करवा दिया। और उसने क्या किया, एक साल की सज़ा करी जज ने और उसको हाथ के हाथ जमानत दे दी। तीस साल तक केस चला, तीस साल केस चला कैसे? तीस साल इसके खिलाफ तीस तीस चालीस चालीस मुकदमे ऐसे L M L A M P है और उनकी सजाएं नहीं होती। और ये बहाना कर देते हैं कि भाई हमारी सज़ा नहीं हुई तो हम निर्दोष हैं। ये कोई जुड़, ये तो एक संविधान का मजाक हो गया। इनकी अगर ये सज़ा हो जाए, एक महीने में मौका मिलता है उसकी, अगर जेल कर दी तो एक महीने में उसकी वो करो, क्या नाम है, आ, आगे अपील करो। अपील में एक महीने में अगर नहीं की तो वो दोषी है। और ये ना, ना, ना अपील करते हैं और तीस तीस साल मुकदमा चलाते हैं। ये सबसे बड़ा भारत का एक दुर्भाग्य है।
पर जुडिशियरी जुडिशरी के अनुसार तो जो केस है एक बार होने के बाद एक लंबा प्रोसीजर होता है कि सुनवाई होती है, फिर जब तक पूरी तरीके से किसी का जुर्म सामने ना आ जाए तब तक आप किसी को ना दोषी कह सकते हो ना सज़ा दे सकते हो, वो तो उस अनुसार चलते हैं।
अब ये इसका ही लगा दो, ये जो अब मारा है, ये क्या नाम है इसका, ये जो एमएलए मारा है ये अतीक, अतीक का ही लगा लो। अतीक की सजा ही नहीं हुई, लेकिन 102 केस थे, 102 केस एफआईआर होगी, उनको पेंडिंग क्यों रखा? अब ये रेवाड़ी का ही केस ले लो, मैंने वकीलों की शिकायत की है। अब इन्होंने दो दिन हड़ताल की, पाँच और छः तारीख की, जिनकी डेट लगी चार चार महीने में उनकी डेट आई और उस चार महीने की भी डेट फिर लग गई। एक तारीख के पीछे कोई फैसला भी नहीं हुआ और एक साल लेट हो गया वो व्यक्ति जिसका केस चला हुआ था, बिना मतलब उसका एक साल निकल गया। ऐसे ही तीस तीस साल चालीस चालीस साल केस चलते हैं। और अगर ये सही हो जाए, अब वकील हड़ताल क्यों करेंगे? पैंतालीस दिन की इन्होंने पहले हड़ताल की। अरे जज को ये चाहिए कि अगर वकील नहीं आ रहा तो उस केस को ख़त्म करे, उस केस को हटा दे, उड़ा दे उस केस को, ताकि वकील को भी पता चल जाए कि हम, हम हड़ताल करें तो हमारे साथ क्या हुआ। लुट तो आम जनता रही है ना, अपने प्रोटेक्शन के लिए इनको क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, लेकिन मर तो जनता गई।
जी।
नुकसान तो जनता का हुआ।
जिन लोगों को अपने हक की मांग करनी होती है वो हड़ताल करते हैं, धरना प्रदर्शन करते हैं, तो उसके अलावा क्या हम कर सकते हैं?
उसके अलावा सारा संविधान में है, आईपीसी में है, सीपीसी में है कि हम अपने मांग मंगवाने के लिए हम क्या करते हैं। court में जा सकते हैं हम कि भाई हमारे साथ ये जाति हो रही है, आम आदमी court में जा सकता है। हड़ताल करने से कोई मांग भी नहीं मानी जाती और जनता के नुकसान के सिवाय कोई फ़ायदा भी नहीं होता। बहुत ऐसे कानून हैं जिनसे हम अपना व्यक्तिगत ने क्या नाम है अपना प्रोटेक्शन मांग सकते हैं। ये डीसी को लिख के दें तो डीसी साहब देंगे प्रोटेक्शन।
तो आपको नहीं लगता उन लोगों ने ये सब करने के बाद जब उनकी सुनवाई नहीं हुई, किसी ने नहीं सुनी, तो उसके बाद उन्होंने सोचा है कि हम हड़ताल करेंगे?
ऐसा नहीं है। जज क्यों हड़ताल कर रहे हैं? आम जनता का आदमी मरता है तो वो उसकी प्रोटेक्शन होनी चाहिए। ये आम जनता में ही आते हैं वकील।
धन्यवाद सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। इसी के साथ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।